हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का वापस से अपने अपने हक के चैनल के ऊपर, जहां पे ENGINEERING बच्चे, ENGINEERING वाले बच्चे सीधा बोलते यो यो के साथ मचाओ। चलिए शुरुआत करते आज एक पब्लिक डिमांड, बहुत सारी मैसेजेस, बहुत सारी कमेंट्स जहां पे मिले थे, sir DUIS differentiation under integral sign ये वाला टॉपिक शुरू करिए, हमारी कॉलेज ने इसकी पूरी पूरी बैंड बजाई है। तो चलिए इसी बैंड को सॉल्व करने के लिए आपको बिल्कुल भी एक सही रास्ता और बेहतरीन सवाल को सॉल्व करने के लिए शुरू करने जा रहे हैं DIFFERENTIATION UNDER INTEGRAL SIGN। आज है इंट्रो वाला वीडियो जहां पे आपको कॉन्सेप्ट सिखाई जाएगा कि क्या होता है DUIS, कैसे इसके सवालों को सॉल्व किया जाता है और मकसद क्या है इस टॉपिक के पीछे का। तो चलिए अपने भाई को मोहब्बत वाली लाइक, बिल्कुल मोहब्बत वाली लाइक सबसे एक्सपेक्टेड है, फटाफट से मोहब्बत वाली लाइक होनी चाहिए। प्यार से अपने कॉलेज का ग्रुप, अपने क्लास का ग्रुप, अपने एरिया का ग्रुप, रिलेटिव का ग्रुप, ऑफिशियल हो, अनऑफिशियल हो, फ्रेंड हो, अनफ्रेंड हो, सबको जरूर शेयर करिएगा और सबसे पकड़ पकड़ के सब्सक्राइब कराइएगा, क्योंकि एजुकेशनल कंटेंट, ENGINEERING कंटेंट आगे बढ़ना चाहिए, तब जाके हमारा देश आगे बढ़ेगा। और अभी तक इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो किया क्या, नाम तो आप जानते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, जरूर फटाफट से जाके ज्वाइन करिए। शुरू करते हैं, क्या होता है हमारा DUIS। मैं टॉपिक का नाम लिखना चाहता हूं differentiation, differentiation under integral sign, under integral sign. चलिए integral sign, सर क्या बोलते हो, नाम से ही झलक रहा है इसका काम। बोलिए बोलिए बोलिए, नाम से ही झलक रहा है इसका काम, बोलिए जय सिया राम। मतलब क्या, DIFFERENTIATION करना है आपको, एक पर्टिकुलर फंक्शन का DIFFERENTIATION करना है, लेकिन integral sign के अंदर करना है। अंडर मतलब अंदर करना है, ओके जी। इंग्लिश में अंडर होता है, हिंदी में अंदर होता है, ओके जी। तो DIFFERENTIATION करना जरूर है, लेकिन integration के अंदर करना है। डेफिनेशन को बड़ी ध्यान से देखते, बोल क्या रहे, DIFFERENTIATION under the integral sign is an operation, ये एक प्रकार का ऑपरेशन है in calculus used to evaluate certain integrals. ऐसे कुछ integrals होते हैं जो डायरेक्टली आप सॉल्व नहीं कर सकते बिकॉज उनका विथ रिस्पेक्ट टू कुछ अलग होता है और फंक्शन कुछ अलग होता है। अभी आप कहोगे सर उनको कांस्टेंट के तौर पे ट्रीट करिए, नहीं चलता, क्योंकि वो इम्प्लिसिट फंक्शन होते हैं, एक के अंदर दूसरा छुपा होता है, तो आप उसको कांस्टेंट बोल नहीं सकते। इसके लिए यह मेथड यूज होती है। ये मेथड यूजुअली हम मतलब मैकेनिकल वालों के लिए थर्मोडायनामिक्स में हीट इक्वेशन कैलकुलेट करने के लिए होती है, है ना, लेथ मशीन में यूज होती है, सिविल इंजीनियर के लिए स्ट्रक्चर एनालिसिस में यूज होती है, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए बिल्कुल भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इक्वेशन में यूज होती है।
कंप्यूटर वालों के लिए तो बेहद जगह पे यूज होती है। तो इस प्रकार से ये मेथड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है ये मेथड, देखते हैं यार। चलिए सबसे पहले, सबसे पहले मैं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक फॉर्मूला यहाँ पे लिखना चाहता हूँ। बेसिक फॉर्मूले, ओके, बेसिक फॉर्मूला। अब बेसिक फॉर्मूला क्या है इस DUIS का? मैं DUIS बोलूंगा शॉर्ट फॉर्म में क्योंकि नाम बहुत बड़ा है लेकिन काम भी उतना ही ज़्यादा बड़ा है। ओके जी, क्या है कहानी, बड़ी ध्यान से सुनना। बेसिक फॉर्मूला होता है कि यार मेरा एक इंटीग्रल है जो इन टर्म्स ऑफ अल्फा है। मैंने क्या कहा, I stands for integral which is a function of alpha. So I alpha which is equal to integration. मैंने लिमिट्स ले लिया, मैंने सपोज लिमिट्स ले लिया ए से लेकर बी तक। ओके जी, ए से लेकर बी तक, ओके ओके, कोई दिक्कत नहीं है। एफ ऑफ मतलब function of x comma alpha. देखो मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था जनाब आप अल्फा वाले फंक्शन को, अभी विथ रिस्पेक्ट टू एक्स बोला है ना यहाँ पे, तो अल्फा वाले फंक्शन को आपके दिमाग में क्या आ सकता है कि सर वो कांस्टेंट है, लेकिन वो कांस्टेंट नहीं है क्योंकि दिया हुआ फंक्शन वो एक्स का भी फंक्शन है और उसके साथ साथ अल्फा का भी फंक्शन है, तो आप उसको डायरेक्टली बाहर नहीं निकाल सकते कांस्टेंट की तौर पे। तो सर करे कैसे? तो उस केस में हमारा फॉर्मूला बनता है, हमारा फॉर्मूला बनता है कि यार ये जो आई है इसको हम DIFFERENTIATION करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा। तो देखिए d I by d alpha, मैंने क्या कहा, DIFFERENTIATION करना है आई का with respect to alpha which is equal to integration तो वही रहेगा, और यहाँ पे जो इंटीग्रल बनेगा वो रहेगा पार्शियल DIFFERENTIATION. क्यों पूछो क्यों? क्योंकि मेरा जो f है वो x का भी फंक्शन है और वो अल्फा का भी फंक्शन है, तो मुझे जो DIFFERENTIATION करना पड़ेगा वो विथ रिस्पेक्ट टू x से आधा और विथ रिस्पेक्ट टू आधा दोनों को मिलना चाहिए, तभी तो दोनों खुश हो जाएंगे। सिर्फ विथ रिस्पेक्ट टू x से क्या तो अल्फा रो पड़ेगा, नहीं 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 मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। ओके समझ रहे हो, आ समझ रहे सर, समझ रहे, आपकी भावनाएं समझ रही है। तो डेबा अल्फा जिसको हम डेल बोलते हैं, del f upon del alpha और विथ रिस्पेक्ट टू एक्स जैसे वैसे। अब मुझे बताइए, अब मेरे ख्याल से, अब मेरे ख्याल से सबको समझ चुका है DIFFERENTIATION UNDER INTEGRAL SIGN, जिसको हम कहते हैं DUIS, समझ रहे हो? DUIS, differentiation under integral sign. Sir ये लिमिट्स का क्या करने का, चिंता नहीं है, बाबा जी is here, why to fear. चलिए सम सॉल्व करते हैं मेरे डियर। चलिए पहला सवाल यहाँ पे वन पैरामीटर के रिस्पेक्ट टू होगा। ये वन पैरामीटर क्या है वो नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा। आज मैं बिल्कुल बेसिक सवाल लेने जा रहा हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर। ये रहा जो है सबसे सुपर।
क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा देखिए, क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा, प्रूव दैट, प्रूव दैट, है ना। ये बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ को टॉपिक है तो चिंता ना करिए, मैं इसी प्रकार से आपको लेने जा रहा हूँ। तो x raise to alpha minus one upon, upon log of x और यहाँ पे रहेगा d x which is equal to log of one plus alpha, कड़क वाला, एब्सोल्युटली कड़क वाला। और यहाँ पे उन्होंने कंडीशन दी है अल्फा इज ग्रेटर देन और equal to zero, okay, alpha is greater than और इक्वल टू जीरो। तो इस प्रकार से ये सवाल है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे बड़ी ध्यान से देखना। अब देखो ये एक्स भी है, है ना, तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स पूछा गया है, तो देखो न्यूमरेटर में भी एक्स है, डिनोमिनेटर में भी एक्स है, और वो भी integration के अंडर है, अंदर है, समझ रहे हो। तो ऑब्वियसली यहाँ पे मुझे DUIS ही करना पड़ेगा। सर आपने कैसे आइडेंटिफाई किया? क्योंकि यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स बोला तो गया है, लेकिन answer they are expecting in terms of alpha, समझ रहे हो। तो जाहिर सी बात है मुझे एक्स को हटा के आंसर मुझे अल्फा में लाना पड़ेगा, तब जाके असली मजा आने वाला है। तो मेरा आई अल्फा क्या रहेगा? आई अल्फा मतलब integration वाला पूरा पूरा फंक्शन यहाँ पे आपको लिख देना है। लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, लिख दिया, मेरा आई अल्फा मुझे मिल चुका है। अब, अब देखिए according to, according to, according to rule of, rule of DUIS, according to rule of DUIS, क्या बोलता है DUIS? हम क्या करेंगे, DIFFERENTIATION करेंगे। मैंने क्या बोला था, DI upon D alpha करना है, ओके जी। तो according to the rule of DUIS, differentiating, D, differentiating, differentiating with respect to, with respect to alpha, समझ रहे हो, differentiating with respect to alpha. तो यहाँ पे मिल रहा होगा D I upon D alpha which is equal to D I upon D alpha which is equal to integration zero से लेकर वन, लिमिट्स को कायम बना के रखना है, उसमें कोई चिंता नहीं है। यहाँ पे डेबा एफ बाय डेबा अल्फा होने वाला है और यहाँ पे डी एक्स भी होने वाला है। कड़क वाला सर, एब्सोल्युटली कड़क वाला। देखिए तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे बनेगा integration जीरो से लेकर वन। अब देखिए जनाब, जब मैं इस फंक्शन का DIFFERENTIATION करूँगा विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा, किसके with respect to, with respect to alpha जनाब, one upon log of x जैसे है वैसे रहेगा। बताओ क्यों, पूछो क्यों, क्योंकि मैं विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा कर रहा हूं, तो बताइए x will be treated as a constant, क्योंकि मैंने पहले ही कहा था पार्शियल DIFFERENTIATION आपको करना है। अगर आप नॉर्मल DIFFERENTIATION करने बैठोगे वाट तो लगनी लगनी है, क्योंकि यहाँ पे दोनों फंक्शन है, u upon v rule use करना पड़ेगा। समझ रहे हो मेरी बात को? मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है। ओके जी, अब देखिए वन अपॉन लॉग एक्स आपने तो निकाल दिया, तो sir x raise to alpha, हाँ यहाँ पे लिखना चाहता हूँ डेबा अपॉन डेबा एक्स और एफ के जगह पे मैं लिख रहा हूँ x raise to alpha minus one और यहाँ पे डी एक्स। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने न्यूमरेटर को बाजू में निकाला। पूछो क्यों क्यों क्यों? न्यूमरेटर में अल्फा है इसलिए, डिनोमिनेटर में अल्फा नहीं था, सीधा बाहर, सीधा बाहर। ओके जी, चलिए तो यहाँ पे तो कड़क वाला समझ गया। ये स्टेप को मैं यहाँ पे रिपीट लिखता हूँ ताकि कंटिन्यूटी मिले हमें और आपके दिमाग से कोई छूटे नहीं। तो डेबा बाय डेबा अल्फा, यहाँ पे x raise to alpha minus one और यहाँ पे बनेगा डी एक्स। अब मुझे बताइए जनाब, integration 0 से लेकर 1, 1 अपॉन लॉग एक्स, और यहाँ पे मुझे बताइए, I just want to ask you one formula. मैं एक फॉर्मूला आपसे पूछना चाहता हूँ, बचपन में पढ़ा था, जी हाँ वही बचपन, छोटी चड्डी पहनते थे, बड़ी शरारत करते थे, लॉलीपॉप खाते थे, उस टाइम हम लोग पढ़े थे ए रेस टू एक्स का formula. A raise to x का DIFFERENTIATION क्या होता था? सही बोले, सही बोले, a raise to x into log a. कड़क वाला सर, आपको कैसे पता यही यूज करना है? पूछो पूछो क्यों? क्योंकि यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा करना है। मेरा अल्फा जो है, मेरा जो फंक्शन है वो सर के ऊपर है, है ना, ऊपर है, और x will be treated as constant. तो देखिए कांस्टेंट और ऊपरी हिस्सों में फंक्शन है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे यूज होगा सीधा सीधा DIFFERENTIATION. और यहाँ पे हम करेंगे बिल्कुल भी x raise to alpha into log of, log of constant. Constant क्या है? एक्स है। कांस्टेंट क्या है? एक्स है। तो यहाँ पे कड़क वाला एक्स होने वाला है और यहाँ पे dx तो जैसे ही वैसे है, ये dx किसका है? integration का है, तो फिलहाल उसके साथ कुछ मत करिए। तो सर क्या ये log x log x cancel होगा? आह, ये तो जिंदगी का सबसे सुकून भरा काम है, सीधा कैंसिल कर दो। तो यहाँ पे बनेगा integration 0 से लेकर 1, यहाँ पे x रेज टू अल्फा और यहाँ पे dx। कड़क सर कड़क, मजा आ गया। अब देखिए x रेज टू अल्फा का integration, बोलो जी बोलो, x raise to alpha plus one upon alpha plus one, और यहाँ पे 0 से लेकर 1 की कहानी, सीधा सीधा सब्सटीट्यूट और मज़ा। चलिए सीधा सीधा सब्सटीट्यूट और मज़ा। बताइए 1 अपॉन अल्फा प्लस 1 बाहर निकाला, पूछो क्यों? क्योंकि मैंने integration किया विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो लिमिट्स भी एक्स की जगह पे ही आएंगे, बाकी जगह पे ना डालना। <laughs> चलो चलो चलो, तो यहाँ पे 1 raise to alpha plus 1 और यहाँ पे minus zero raise to anything is zero. तो कड़क वाला काम मेरा यहाँ पे बन चुका है। मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ, यहीं पे लिखूंगा, सीधा सीधा यहीं पे लिखूंगा, इसको ये मार्किंग कर लेते हैं तो चिंता नहीं रहेगी। तो देखिए which is 1 upon alpha plus 1 और यहाँ पे बनेगा सीधा सीधा 1, तो answer will be 1 upon alpha plus 1। मुझे बताइए जनाब, मुझे बताइए ये आंसर किसका आया? देखो जी देखो, अपनी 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 यहाँ पे एल एच एस क्या है, D I upon D alpha है ना, आ हा हा हा, तो therefore D I upon D alpha which is equal to 1 upon alpha plus 1।
क्या बात है, मुझे चाहिए आई की वैल्यू, मुझे चाहिए आई की वैल्यू, तो D I upon D alpha से हम आई निकालना चाहते हैं। कैसे पूछो कैसे, integrate करके। Therefore integrating, integrating on both sides, on both sides. चलिए चलिए चलिए, मेरे पीछे छुप गया क्या? नहीं ना, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, कोई चिंता नहीं है। चलिए integrate कर लेते हैं। तो यहाँ पे सीधा सीधा मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ, नया पेज नई कहानी। Integration करेंगे with respect to what, alpha ji, alpha, आ हा हा। तो सीधा सीधा मैं यहाँ पे आई लिख देता हूँ ना, मतलब ये विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा करेंगे तो आई बचेगा और क्या ही बचेगा। तो यहाँ पे I is equal to, मुझे बताइए विथ रिस्पेक्ट टू अल्फा करेंगे तो one upon alpha plus one, one upon alpha plus one का integration सीधा होने वाला है log of alpha plus one और यहाँ पे प्लस सी की कहानी। सर क्या ये प्लस सी हमें दिक्कत देगा, तकलीफ देगा? चिंता नहीं है, देगा भी तो भी बाबा जी आपके साथ है, यो यो के साथ मचाना है और इसका आंसर निकालना है। तो to find, to find C, C की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है, put alpha is equal to zero. पूछो क्यों? क्योंकि इनिशियल वैल्यू निकालेंगे, जीरो से शुरुआत हो रही है। सर आपको कैसे पता? क्योंकि क्वेश्चन में लिखा गया है ना भैया, अल्फा इज ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, तो जीरो से शुरू होगा और आगे जाएगा, आगे जाएगा, तो इसलिए जीरो इनिशियल वैल्यू पुट कर दी। तो आई, तो यहाँ पे आई ऑफ जीरो बनेगा क्योंकि आई ऑफ अल्फा था, यहाँ पे लॉग ऑफ वन बनेगा और प्लस सी, तो जाहिर सी बात है सी इज इक्वल टू यहाँ पे बन गया जीरो, मेरा राजा बाबू बन गया हीरो, क्या बात है। तो I is equal to log of, log of alpha plus one. मुझे बताइए हमारा आई क्या था? हमारा आई मतलब हमारा क्वेश्चन था जी, integration जीरो से लेकर one, therefore x raise to alpha, x raise to alpha minus one upon log x, और यहाँ पे d x which is equal to log of alpha plus one मुझे मिल चुका है, जो हमें चाहिए था। एक प्यारा वाला सेंटेंस यहाँ पे लिखना चाहिए। एक इंजीनियर को है ना, कोई लड़का आके या कोई लड़की आके बोल दे I love you, उसको इतना खुशी नहीं होगा जितना वो बाद में लिखेगा हेंस प्रूव्ड। हेंस प्रूव्ड लिखने में जो खुशी होती है ना वो दुनिया में किसी चीज़ में नहीं है। तो ज़रूर नीचे लिखना है हेंस प्रूव्ड। और कड़क वाला ये सोल्यूशन कैसा लगा, क्या लगा, ज़रूर एक दफ़ा वीडियो को रिवाइंड करके देखिए ताकि कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट सेशन में बताऊंगा what is one parameter method, उसके न्यूमेरिकल्स मचाएंगे इतनी ही जोश जुनून और ताकत के साथ। तब तक के लिए मोहब्बत वाली लाइक, प्यार भरी शेयर भूलना नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.